ले जनाब, इस lecture के अंदर हम excel के 50 ऐसे शॉर्टकट्स देखने वाले हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जब भी आप कभी excel पे काम कर रहे होते हैं। तो ये शीट प्रॉपरली आपको अभी डिस्कॉर्ड के सर्वर के अंदर भी मैं अपलोड कर दूंगा जैसे हमारी ये जो lecture है वो ख़त्म होगा, and then you can access this sheet as well. लेकिन बड़ी गौर से ये lecture सुनिएगा ताकि आपके लिए आसानी हो excel के मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स को समझने के लिए। ले जनाब, स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। ये मेरे पास टॉप 50 excel के शॉर्टकट की एक लिस्ट है, इसको हम देखने वाले हैं कौन कौन से शॉर्टकट्स हैं, we will see that. सबसे पहली चीज़ ये है कि जब भी आप किसी शॉर्टकट पे काम करते हैं you have to look into the shortcut very frequently. सबसे पहला ये है कि जब भी आप कोई स्प्रेडशीट ओपन करके बैठे हैं, फॉर एग्जांपल ये मेरे पास स्प्रेडशीट है, ये ओपन है, मैंने इसे क्लोज करना है तो कंट्रोल W दबाएंगे तो ये स्प्रेडशीट क्लोज हो जाएगी। यानी कि ये जो excel की शीट है जिसे मैंने अभी ओपन की है फ्रॉम क्लिकिंग here, तो ये सारी की सारी मेरे पास क्लोज हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास excel सुपर स्टोर की एक शीट है, मैं कंट्रोल W press करता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगी and it will ask me if you want to save और नॉट. इसी तरीके से ये मेरे पास शीट है, मैं इसको कंट्रोल W करता हूँ, ये मेरे पास बंद हो जाएगी and it will ask me कि मैंने इसे सेव करना है कि नहीं। ठीक है, so control W is to close any spreadsheet. फिर आती है अगर ओपन करनी है स्प्रेडशीट तो कंट्रोल O दबाएंगे, W से क्लोज, O से ओपन। मैं कंट्रोल O दबाता हूँ, O दबाते साथ ही आपने देखा कि यहाँ पे ओपन के ऊपर डायरेक्टली चला गया। अदरवाइज मुझे फाइल पे क्लिक करके ओपन पे जाना पड़ना था और यहाँ से मुझे शीट ओपन करनी पड़नी थी। सो कंट्रोल W क्या है, क्लोज, कंट्रोल O है ओपन। नेक्स्ट है हमारे पास saving a spreadsheet which is control S। ये आपको भी पता है कि आपने जब भी कोई काम करना होता है उसको सेव करना होता है एंड then that means कि आप अच्छे तरीके से उस काम को दोबारा से भी देख सकते हैं। कंट्रोल एस से सेव होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कोई भी चेंज करता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ to open a spreadsheet. इसका मतलब है कि जैसे मैंने इसको टू ओपन अ स्प्रेडशीट किया, मैं कंट्रोल एस दबाऊंगा, ये ऑटोमेटिकली जहां पे ये शीट सेव्ड है ये वहीं पे अपडेट हो जाएगी और यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगी शीट सेव्ड। ठीक है, so this is how you can save. अगर आप नहीं बना रहे हैं कोई भी, न्यू पे जाके, फॉर एग्जांपल मैं न्यू बनाता हूँ, कंट्रोल एस दबाऊंगा, ये मेरे पास एक डायलॉग आ जाएगा कि कहाँ पे सेव करना है। So I can choose a location to save. जैसे मैं यहाँ पे बताता हूँ कि ये मेरी सेव्ड बुक है और मैं इसको डॉक्यूमेंट में सेव करना चाहता हूँ, तो you can see कि ये मेरे पास सेव होगी। ठीक है, control S, right. And then हमारे पास है कॉपी मी। अगर मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, तो ये एक सेल से कॉपी और पेस्ट हो गया। ये काफ़ी लोगों को पता है, मैं सिर्फ रिपीट इसलिए कर रहा हूँ आपको आसानी हो। ये है कंट्रोल we, इससे पेस्ट होता है। कॉपी से कंट्रोल we, control C copy या कंट्रोल we जो है वो पेस्ट है। मिसाल के तौर पे यहाँ से ये मैंने इसे कॉपी किया, मैं यहाँ पे पेस्ट करना चाहता हूँ, ये मैंने पेस्ट कर दिया। एक और तरीकाकार ये होता है कि जैसे आप कोई चीज़ कॉपी करें, excel में अक्सर औकात उसके ऊपर दाने दाने आने स्टार्ट हो जाते हैं, समथिंग लाइक this, ये डैशेज आना स्टार्ट हो जाती है जैसे कोई एक सड़क चल रही है, ठीक है। इसका मतलब है ये सेल एक्टिव और इसे कॉपी किया हुआ आपने। अगर मैं यहाँ पे पेस्ट करूँ तो ये हो जाएगा। अब एक मैजिक देखिएगा, इसे मैंने कॉपी किया है लेकिन जैसे मैं किसी और सेल पे क्लिक करता हूँ और वहाँ पे एडिटिंग स्टार्ट कर देता हूँ, now I don't have anything copied on my clipboard. तो मैं इसको पेस्ट करूँगा ना, it will not paste anything, ठीक है। ये एरर दे रहा है मुझे, बेल सुना रहा है। तो इसका मतलब है जब तक वो सेल एक्टिव है तब तक I can paste it, जब तक वो सेल एक्टिव नहीं है, एस्केप दबाने के बाद वो एक्टिव नहीं रहता, तो इसका मतलब I can not save paste this any more. एक और तरीका कार है कि मैं इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद मैं 2 से 3 सेल्स इकट्ठे सेलेक्ट करके पेस्ट करता हूँ, it will be pasted in 3 cells at a time, ठीक है। तो कंट्रोल we जो है ये पेस्ट करने के लिए होता है। अगर मैं चाहता हूँ कि जो मैंने चीज़ यहाँ पे स्टार्ट की है मैं गलती से इसे डिलीट कर बैठता हूँ, तो कंट्रोल जी से मैं दोबारा से कंट्रोल जी प्रेस करूँगा तो ये मेरे पास वापस आ जाएंगे, which is called undo, ठीक है। और अंडू जो है ये बेसिकली अनडू कर देता है चीज़ों को, आपको भी पता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट है किसी भी प्रोग्राम का, तो ये चीज़ों को अनडू करके आपके सामने ले आता है। फिर अगर आप चाहते हैं कि इसे रीडू करूं, आपने कहा कि ये जो काम किया है ना इसको दोबारा मैंने वापस ले जाना है, ये ऊपर आपके पास दो एरोस शो हो रहे हैं, इन दोनों का काम है रीडू एंड अंडू। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे, this is called undo and this is called redo. Redo का मतलब है जो आपने अंडू किया वो दोबारा से रीडू हो जाए, ठीक है। मिसाल के तौर पे यहाँ पे आप देख रहे हैं control Z and control V, मैंने इसे डिलीट किया, मुझे लगा कि यार ये डिलीट नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे इसे वापस आना चाहिए, तो मैं कंट्रोल Z दबाता हूँ तो ये मेरे पास अंडू हो गया, ठीक है। कंट्रोल Z, मैं जैसे कंट्रोल Z दबाता हूँ मुझे फिर याद आता है कि यार इसे रीडू करना है, मैं कंट्रोल Y दबाऊंगा तो ये रीडू हो जाएगा। रीडू का मतलब जो मैंने पहले एक्शन किया था वहीं पे वापस चला गया। Control Z and control Y, undo and redo. Control X का मतलब है पेस्ट करना, कंट्रोल एक्स का मतलब है पेस्ट करना, यानी कि आपने किसी भी चीज़ के ऊपर कोई चीज़ उठा के पेस्ट करनी है। मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, सॉरी कंट्रोल एक्स का मतलब है कट करना, ये होता है कॉपी, यानी कि मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकता हूँ, पिछला भी रिटेन रहेगा, उसकी एक कॉपी बन जाएगी। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल एक्स दबाता हूँ, इसका मतलब है कि यहाँ से ये एक्टिव सेल जो है कट हो गया, यहाँ पे पेस्ट हो गया, सही है। तो कट करना इसका मकसद होता है एक जगह से उठा के कट करके दूसरी जगह पे ले जाने। अगर मैं कॉलम को ही डिलीट करना चाहता हूँ तो Alt plus H D then C, ठीक है, Alt H D then C दबाऊंगा तो मेरे पास क्या होगा, कॉलम जो है वो डिलीट हो जाएगा। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कोई वैल्यू रखता हूँ 1 2 3 4 5, ये मेरे पास सारे के सारा कॉलम है। मैं चाहता हूँ कि ये सारे के सारा कॉलम डिलीट हो जाए, तो मैं पहले दबाऊंगा आल्ट। आल्ट दबाने से आपने देखा ये जितने भी शॉर्टकट है सारे एक्टिव हो गए हैं।
आल्ट दबाने से। फिर मैंने दबाना है एच, एच दबाने से हम यहाँ पे आ गए। अब एच दबाने से हम इस एक चीज़ के अंदर आ गए हैं, होम के अंदर। होम है एच, फिर आना डी, डी का मतलब है यहाँ पे डिलीट, मैं डी दबाऊंगा डिलीट में आ गया। सी दबाऊंगा तो कॉलम डिलीट हो जाएगा, आर दबाऊंगा तो रोज डिलीट हो जाएंगी, डी दबाऊंगा तो सेल डिलीट होगा, पूरी शीट डिलीट करनी है तो एस दबाऊंगा। इसका मतलब है कि जब भी आप आल्ट प्रेस करते हैं ना, आपके पास सारे एक्टिव हो जाते हैं शॉर्टकट, और किसी भी शॉर्टकट को आप खुद से बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने आल्ट दबाया, ये सारा कुछ आ गया। मैं चाहता हूं कि मुझे जाना है एडिन्स में, तो मैं एक्स दबाऊंगा, एडिन्स आ गई। अब मैं दबाऊंगा वाई, तो मेरे पास रियल स्टैटिस्टिक्स की जो मैंने एडिन इंस्टॉल की है वो ओपन हो जाएगी। Simply like this. Same हम वही काम करते हैं, आल्ट एच दबाऊंगा होम, होम दबाने के बाद अगर मैं एन दबाऊंगा तो यहाँ से जर्नल ओपन हो जाएगा मेरे पास, ठीक है, और यहाँ से मैं चेंज कर पाऊंगा। सो इसी तरीके से आप शॉर्टकट बना लेते हैं। अब मैंने इसको रिमूव करना है, आल्ट एच डी सी, तो ये पूरे का पूरा कॉलम मेरे पास रिमूव हो गया। मैंने क्या किया है असल में इस तरीके से कॉलम रिमूव किया है, आल्ट एच डी सी। अगर मैं चाहता हूँ रो रिमूव हो, यानी कि मैं इसमें यहाँ पे ये वाली रो बना लेता हूँ, जस्ट फॉर your information कि ये मैंने रो बनाई। अब इसको मैं डिलीट करना चाहता हूँ तो मैं आल्ट दबाऊंगा एच डी आर, तो ये रो डिलीट हो गई, ठीक है, समझ आई। अब मैं आल्ट दबाता हूँ, ये सिर्फ सेल डिलीट करना है, आल्ट एच डी, और फिर आपको पता है यहाँ पे सेल के लिए डी दबाना है, ठीक है। सो ये क्या करेगा बेसिकली, ये वही काम करेगा। अगर आप यहाँ पे लाके आप डिलीट दबाते हैं तो ये भी वही काम करेगा जो हमने पहले किया, ठीक है। सो ज़रूरी नहीं है कि हमें पूरा शॉर्टकट लगाना है, आप सिर्फ डिलीट से भी ये काम कर सकते हैं। और ये पूरी रो डिलीट करनी तो आप यहाँ पे क्लिक करके भी डिलीट कर सकते हैं, लेकिन मज़ा वही है अगर आप शॉर्टकट यूज़ करें, आपकी एफिशिएंसी जो है वो फिर झलकती है। आल्ट एच डी सी column, और ये आर दबाया तो रो, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आल्ट एम दबाएंगे तो फॉर्मूला टैब ओपन हो जाती है, यानी कि ये फॉर्मूला टैब तब ओपन होती है जब आप आल्ट एम दबाएंगे, सही है। आल्ट एम, ये मेरे पास फार्मूला टैब ओपन होगी। और अगर मैं यहाँ चाहता हूँ यहाँ पे पाइथन का स्क्रिप्ट लिखना, I can do that. Calculator option खोलनी है, एरर चेकिंग करनी है, ट्रेस करना है, फंक्शंस लिखने, कुछ भी करना है, I can do that, ठीक है। आल्ट एच दबाऊंगा तो होम, यानी कि आल्ट पे जितने भी इसके फ्रीक्वेंटली यूज्ड आपके शॉर्टकट हैं वो सारे के सारे इस पर डिपेंड करते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया जी? अगर क्लियर हो गया that's great, नहीं हुआ तो I will actually send you this sheet as well. फिर आगे चलते हैं, हमारे पास जो अगले शॉर्टकट है वो नेविगेशन कैसे करनी है सेल के अंदर। अगर आप सबसे पहले टैब दबाएंगे तो क्या होता है, ये सेल आगे आगे मूव करता जाता है। मैंने यहाँ पे क्लिक किया, टैब दबाया तो ये आगे आगे मूव करता जा रहा है, टैब।
ठीक है, टैब से। अगर मैं शिफ्ट टैब दबाऊंगा तो आप देखें ये पीछे की तरफ मूव करेगा, यहाँ से पीछे की तरफ, टैब आगे की तरफ, पीछे की तरफ। यानी कि ये वही चीज़ है अगर आप राइट क्लिक, राइट एरो या लेफ्ट एरो पे जाते हैं, लेकिन अक्सर औक़ात आपका राइट हैंड जो है वो माउस पे होता है, जिस वजह से आपको टैब दबाना पड़ता है या आल्ट टैब दबाना पड़ता है, शिफ्ट टैब सॉरी। ठीक है, डिस्कॉर्ड का लिंक मैं आपको थोड़ी देर में दे देता हूँ। अच्छा, फिर आपके पास आता है कंट्रोल एंड। अगर आप चाहते हैं कि आपने मूव करना है, move to the last cell on the worksheet, तो आप कंट्रोल एंड दबाएंगे। एंड का बटन कहाँ पे होता है? एंटर के राइट साइड पे होता है। कंट्रोल एंड वो सबसे नीचे चला जाता है। कंट्रोल होम दबाएंगे तो सबसे पहला आ जाएगा, कंट्रोल एंड दबाएंगे तो वर्कशीट का एंड वाला सेल आ जाएगा जिसके अंदर कोई डेटा मौजूद है। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है you found me here, ठीक है, मतलब यहाँ पे जो हमने डेटा ऐड किया हुआ है उसकी बेस पे अगर मैं कंट्रोल होम दबाऊंगा तो आप पहले सेल पे चले जाएंगे। अक्सर औक़ात शीटें बड़ी होती हैं और ये तब यूज़ होता है जब आपके पास शीटें बहुत बड़ी हों। फॉर एग्जांपल मैं सैम्पल सुपर स्टोर का डेटा ओपन करता हूँ और ये मेरे पास पहली शीट इतनी बड़ी है कि मुझे यहाँ से नीचे जाते वक्त कंट्रोल एंड दबाना पड़ेगा ताकि मैं एंड वाले सेल में चला जाऊँ, which is 9995 रोज़। और अगर मैंने पहले सेल पे जाना है और मैं ये यहाँ पे कहीं पे खोया हुआ हूँ तो I can just press control home, तो मैं पहले सेल पे चला जाऊँगा, समथिंग लाइक this. ठीक है, इसका एक और तरीका यह है कि आप control arrow down arrow key दबाएंगे तो तब भी आप लास्ट वाले में चले जाएंगे, कंट्रोल डाउन एरो की। और अगर कंट्रोल अप एरो की दबाएंगे तो आप तब भी उस शीट के अंदर एंड पे चले जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कंट्रोल दबा के डाउन एरो की या कंट्रोल दबा के अप एरो की। अगर आप कंट्रोल शिफ्ट दबा के डाउन एरो या अप एरो की यूज़ करेंगे तो वो पूरे के पूरे कॉलम को सिलेक्ट कर लेगा, कंट्रोल शिफ्ट। ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट क्या करेगा, पूरे के पूरे कॉलम को सिलेक्ट कर लेगा। एंड then अगर आप कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो की दबाते हैं तो ये पूरी की पूरी रो को सिलेक्ट कर लेगा। ठीक है, राइट एरो पूरी की पूरी रो सिलेक्ट हो जाएगी और अप से डाउन यानी कि जहां से आपने नीचे तक लेके आना है वहां से नीचे control shift down arrow key से सिलेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट से मुराद ये है कि इसको भी सिलेक्ट करो, इसको भी सिलेक्ट करो, इसको भी, इसको भी, इसको भी। शिफ्ट दबा के आप राइट या लेफ्ट जा सकते हैं। This is how you navigate through the big sheets. And then you have another one called control page down. ये क्या करता है, move to the next sheet in a workbook. For example अभी हम हैं नेविगेट इन सेल्स। अगर मैं कंट्रोल और पेज डाउन दबाता हूँ तो हम अगली शीट पे चले जाएंगे, पीछे वाले में आना है तो control page up, page down, page up, page down, page up. ठीक है, तो ये पेज अप और पेज डाउन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, क्योंकि आप जब मल्टीपल शीट्स पे काम कर रहे होते हैं तो ये आपके लिए ईजी हो जाएगा। Page down, page up, page down, page up. And then you have control and arrow keys जो मैंने आपको बताई है, एक एज से नीचे एज तक आप चले जाते हैं।
अच्छा, अगर आप पेज अप दबाते हैं तो आप बेसिकली स्क्रॉल अप कर रहे हैं। यहाँ पे देखें, ये पेज डाउन दबा रहा हूँ तो नीचे का आ रहा हूँ, पेज अप है ऊपर को जा रहा है। इसका मतलब लिटरली यही है कि आप एक शीट का पेज पूरे का पूरा ऊपर को लेके जा रहे हैं, ये पूरे का पूरा पेज डाउन कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे ये मेरे पास शीट का इतना हिस्सा है, 22 कॉलम से लेके 40 तक। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और पेज अप दबाता हूँ। अब आप देखें 22 से ऊपर जितना पेज था वो मेरे पास आ गया। मैं फिर से पेज अप दबाऊंगा तो ये ऊपर तक आ गया, यानी कि यहाँ से पेज डाउन जाऊंगा तो 18 से ऊपर जो रोज़ हैं वो आ जाएंगी। अब 36 है तो ये 36 से नीचे जितना भी मेरे पास डेटा मौजूद है वो सारा आ जाएगा। यानी कि एक दफ़ा जो स्क्रीन आपको नज़र आ रही है वो स्किप होके आगे चली जाएगी या पीछे चली जाएगी, ठीक है। Page up and page down. अगर आप आल्ट पेज अप डालते हैं या आल्ट पेज डाउन डालते हैं तो क्या होता है, move one screen to the right. अब जो ऊपर से नीचे हम आ रहे थे वो राइट टू लेफ्ट या लेफ्ट टू राइट होगा आल्ट के साथ। ये देखिएगा, आल्ट पेज डाउन तो ये मैं राइट साइड पे जा रहा हूँ, आल्ट पेज अप मैं लेफ्ट साइड पे आ रहा हूँ, page wise, right side left side, ठीक है। और इसका एक तरीकाकार मैं आपको बड़ी शीट्स में यूज़ करने का बताता हूँ कि ये देखिए, ये मैं यहाँ पे हूँ, मैं पेज अप करूँगा, यहाँ पे मैं पेज अप कर रहा हूँ तो मैं ऊपर जा रहा हूँ, ठीक है। ये पेज अप से अब मैं ऊपर पेज कर रहा हूँ। दूसरा तरीकाकार ये है कि मैं आल्ट पेज डाउन करूँ तो मैं राइट साइड पे आ रहा हूँ, पेज अप करूँ तो बड़ी शीट मेरे पास लेफ्ट साइड पे जा रहा हूँ। इसको आप यहाँ से पकड़ के भी लेके जा सकते हैं, लेकिन आल्ट पेज डाउन और आल्ट पेज अप जो है वो बेहतरीन चीज़ है, ठीक है। अगर आपने ऊपर से नीचे आना तो page up and page down है, या आप यहाँ पे सिलेक्ट करके भी इसे ऊपर नीचे से लेके आ सकते हैं, ठीक है। Then हमारे पास अगली जो चीज़ है that is formatting in cell. Navigation का आपको पता चल गया नेविगेशन कैसे करनी है। टैब है, शिफ्ट टैब है, कंट्रोल एंड है, कंट्रोल होम है, पेज अप है, पेज डाउन है, कंट्रोल के साथ, आल्ट के साथ, कीज़ के साथ। Then you have different other navigation style. ये वो नेविगेशन स्टाइल्स हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। फिर हमारे पास अगला आता है फॉर्मेटिंग इन सेल। अगर आपने एक सेल को फॉर्मेट करना है तो ये आपके लिए इस वक्त का बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट जो है वो मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पे हम देखते हैं कि फॉर्मेट किस तरीके से सेल को किया जाता है। Format a cell by opening the format cell dialog box. For example ये मेरे पास सेल है, इसकी एक फॉर्मेटिंग ये है कि मैं यहाँ पे जाऊँ, यहाँ पे जाने के बाद मैं यहाँ से इसकी फॉर्मेटिंग चेंज कर दूँ, ठीक है, जनरल या बाकी जगहों पे ले जाऊँ। दूसरा तरीका ये मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके कंट्रोल 1 दबाऊँ कि मेरे पास डेट की फॉर्मेटिंग स्टार्ट हो गई। तो बेसिकली ये एडवांस लेवल पे फॉर्मेटिंग है। यहाँ पे मैंने डेट लिखी है, लेकिन मैं कंट्रोल 1 दबा के अगर आप गौर करें तो यहाँ पे इस डेट की फॉर्मेटिंग चेंज कर सकता हूँ ऑन अ बिगर लेवल, ठीक है। जिस किस्म की मुझे डेट की फॉर्मेट चाहिए वो मेरे पास आ जाएगी कंट्रोल एंड 1 दबा के। इसी तरीके से टाइम की है, परसेंटेज का हो तो परसेंटेज की है, फ्रैक्शन हो तो वो, हर किस्म की जो मेरे पास फॉर्मेटिंग है मैं उसे चेंज कर सकता हूँ। मैं फ़िलहाल के लिए इसे सिलेक्ट रखता हूँ इसे मैं ओके करता हूँ। दूसरा तरीका यह है कि मैं होम पे जाके यहाँ से फॉर्मेटिंग इसकी चेंज करता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं शॉर्ट डेट इसकी रखी हुई है, लॉन्ग डेट कर दूंगा तो ये हो जाएगी, और यहाँ से मैं शॉर्ट डेट करूँगा तो ये हो जाएगी। This is how you can change. फिर ऐड और edit a cell comment. Cell comment क्या होता है, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करके शिफ्ट एंड then F2 दबाऊंगा तो मैं यहाँ पे कोई भी कमेंट लिख सकता हूँ, यानी कि ये सेल क्या है, this is a date cell, ठीक है। तो ये मेरे पास आ गया इसका शिफ्ट F2 के साथ। शिफ्ट F2 के साथ किसी भी जगह पे आप कमेंट ऐड कर देते हैं, और जैसे ही कमेंट किसी सेल में होगा you can see कि वहां पे वो सेल आ रहा है। बाय the way ये जो शीट है ये बेसिकली केवन स्ट्रैटवर्ड की है। केवन जो है इस वक्त इंग्लिश में बहुत अच्छा excel सिखाते हैं यूट्यूब के ऊपर। ये शीट उनके तवस्सुत से हमें मिली हुई है, तो इस वजह से आपको उनका नाम भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर आप यूट्यूब पे जाके केवन लिखेंगे, साथ में microsoft excel लिखेंगे और आपको इंग्लिश आती है, then you can learn from that guy as well. कुछ शॉर्टकट इसमें मैंने अपने भी डाले हुए हैं, but the major part is covered by Kevin already, ठीक है। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैं यहाँ पे कोई भी चीज़ लिखता हूँ तो वो मेरे पास स्टार्ट हो जाती है। बताने का मकसद ये है कि जो बंदा अपना नाम किसी मशीन का जो रखा होता है उसकी बेस पे आपके सामने वो फॉर्मेटिंग चलती है। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपने देखा कि इस कमेंट के अंदर शिफ्ट F2 मैं दबाऊंगा, so I can change anything. लेकिन आप अगर गौर करें तो आपको शिफ्ट F2 दबाने के बाद, शिफ्ट F2 दबाने के बाद जब आप भी कोई कमेंट ऐड करते हैं यूजुअली आपका नेम ऑटोमेटिकली आ जाता है, ठीक है। अगर नाम नहीं भी आया still you can add things like this. For example मैं यहाँ पे अपनी स्पेलिंग गलत लिख रहा हूँ जानबूझ के, और मैंने कुछ भी ऐड किया यहाँ पे, एंड you will see कि मेरे नाम के बगैर भी यहाँ पे मेरे पास कमेंट आ रहा है। लेकिन बेहतर ये होता है जब मल्टीपल लोग काम कर रहे हैं तो ये नाम के साथ आए, ठीक है। ये मीनिंगफुल मैंने इसका कमेंट रख दिया। Then you have display the create table design box, ठीक है। Control+L और Control+T, ये दो ऐसे चीज़ें हैं जो आपके सामने टेबुलेटेड फॉर्म में किसी चीज़ को रख देती हैं। जो मैंने पहले भी आपको बताया, Control+T दबाएंगे तब भी आपके पास टेबल आ जाएगा, अदरवाइज दूसरे तरीके से भी आ जाएगा। So now we are going to see कि हमारे पास किस तरीके से ये सारे के सारा काम चलता है। मैं इस एक कॉलम को, इतनी सी रोज़ को सिलेक्ट करता हूँ just for the sake of example, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद अगर आप गौर करें, Control+L दबाऊंगा ना मैं यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद, तो ये मेरे पास फिर भी क्रिएट टेबल की ऑप्शन आ जाएगी। Control+L से, Control+T से भी आएगी, Control+L से भी आएगी, ठीक है। सो बोथ जो मेरे पास यहाँ पे कमांड्स हैं ये दोनों चलेंगी। तो Control+T से जो टेबुलेटेड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, जो मैंने इससे पिछले lecture में आपको बताया था, कोई भी एक सिलेक्ट करेंगे कॉलम को अंडर रोज को, तो जो टेबल है वो आपका टेबुलेटेड फॉर्म में आ जाएगा। फिर अगर आप चाहते हैं करंट टाइम डालना या करंट डेट डालना, तो ये आपके पास शॉर्टकट्स हैं। अगर आप यहाँ पे जाके लिखें Control Shift and then आप कॉलन प्रेस करें तो आपके पास करंट टाइम आ जाएगा। Control Shift colon, ये करंट टाइम आ गया। अगर आप नीचे जाएं कंट्रोल शिफ्ट सेमी कॉलन प्रेस करेंगे या कंट्रोल सेमी कॉलन प्रेस करेंगे तो आपके पास करंट डेट आ जाएगी। करंट कॉलम के अंदर आपके पास करंट टाइम आ गया, यहाँ पे करंट टाइम, और अगर आप यहाँ पे आएँ तो current date, control and semi colon से, ठीक है, current date and current time. अगर आप यहाँ पे इक्वल टू लगा के नाउ लिखते हैं तब भी आपको मैंने बताया था कि आपके पास करंट डेट एंड टाइम आ जाता है, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे इक्वल टू लगा के टुडे लिखता हूँ तो ये मेरे पास एक फंक्शन है जो मुझे आज की डेट दे देगा। So this is how you can actually format different things, ठीक है। तो बेसिकली हम शॉर्टकट पे काम करें तो इसी को हम देखेंगे। फिर हमारे पास आता है use the fill down command. कैसे फिल डाउन करने, कंट्रोल डी दबाना है। यहाँ पे आके कंट्रोल डी दबाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली इसे फिल कर देगा, कंट्रोल डी, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, एक्चुअली ये क्या करता है, use the fill down command to copy the contents and format the top most cell and select range into the cell below, ठीक है। सो यूजुअली क्या होता है, आप अगर कंट्रोल डी दबाते हैं तो बेसिकली क्या करता है ये कंट्रोल डी की कमांड, आपका जो टॉप मोस्ट सेल होता है उसकी जो फॉर्मेटिंग है वो नीचे ले आता है और उसका टेक्स्ट भी ले आता है। So this is how you can actually format a cell. अगर मैं इन दोनों को सिलेक्ट करूं और कंट्रोल डी दबाऊं then you will see कि हमारे पास जो टॉप मोस्ट सेल है वो इस तरीके से आ जाता है, ठीक है, कंट्रोल डी दबाने से। कंट्रोल are दबाएंगे, use the fill right command, ठीक है, ये फिल डाउन है कंट्रोल डी, ये फिल राइट है, यानी कि राइट से लेफ्ट से राइट की तरफ। अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल are दबाऊंगा you will see जो लेफ्ट वाली चीज़ है वो यहीं पे फॉर्मेट के साथ आ गई। अगर मैं इसको ऑरेंज कलर कर दूँ, something like this, sorry yellow कर दूँ, तो ये मैं आर दबाऊंगा तो इस साइड पे आ जाएगी, कंट्रोल डी दबाऊंगा तो ये नीचे आ जाएगी, ठीक है। अब आगे चलते हैं, apply the number format with 2 decimal places. कैसे? फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक वैल्यू है 25.35469। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, यूजुअली हम क्या करते हैं, हम इस जगह पे जाके ये डेसिमल प्लेसेस को कम करते हैं या ज़्यादा करते हैं, ठीक है। लेकिन एक और तरीका ये है कि आप simply control shift and exclamation point लगाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली 2 डेसिमल प्लेसेस पे चला जाएगा। Control shift and exclamation point जो एक होता है ना न्यूमेरिक कीबोर्ड के ऊपर लेफ्ट साइड पे एस्केप के नीचे 1 लिखा होता है, उसको प्रेस करेंगे तो ये आपके पास ऑटोमेटिकली फॉर्मेट हो जाएगा, ठीक है। फॉर्मेट का मतलब ये है कि ये ऑटोमेटिकली आपके पास ये इस तरीके से आ जाएगा, राइट। क्लियर हो गया जी यहाँ तक आपको? अब आगे चलते हैं। अगर आप कंट्रोल शिफ्ट एट का साइन दबाएंगे ना, this will apply the time format, the hour and minutes and AM PM as well, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास एक टाइम है, मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, पेस्ट करने के बाद मैं होम पे जाता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ नंबर की फॉर्म में। ये नंबर है ना मेरे पास आया। अब मैं ट्राई करता हूँ control shift and at sign, ये ऑटोमेटिकली वहाँ से उसको टाइम फॉर्मेट में चेंज कर देगा। कंट्रोल शिफ्ट एट, मैंने यहाँ से अगर आप देखें तो ये कस्टम है, but on the other side इसको मैं कंट्रोल जी दबाता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके कंट्रोल शिफ्ट एट दबाऊंगा तो ये मेरे पास टाइम आ जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं किसी को day, month and year format के अंदर किसी डेट को ले जाना है, I can also do that. मैं इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ यहीं पे, ये हमारे पास डेट आ गई, इसको मैं चेंज करता हूँ शॉर्ट डेट में, ये मेरे पास इस तरीके से आ गई। अब मैं कंट्रोल शिफ्ट ये दबाऊंगा तो ये मेरे पास डेट इस तरीके से आ जाएगी, ठीक है। इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ 14 फरवरी 2024, ठीक है। अब मैं इसको कंट्रोल शिफ्ट पाउंड साइन दबाऊंगा, it should convert into, let me see, इसको हम कस्टम से शॉर्ट डेट में ले जाते हैं, बल्कि लॉन्ग डेट में ले जाते हैं। मेरे सिस्टम में थोड़ा सा इशू है, let me see this for a moment, copy paste, यहाँ से इसको हम नंबर करते हैं, यस, कंट्रोल शिफ्ट एंड ये पाउंड साइन जो है, नंबर साइन भी इसे बोला जाता है। ये बेसिकली 1, 2 एंड 3 है ऊपर न्यूमेरिक कीबोर्ड पे, और अगर आप डॉलर साइन प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका 2 डेसिमल प्लेसेस के साथ 1000 सेपरेटर के साथ ये जो कॉमा है आपका डॉलर साइन जो है वो आ जाएगा। So this is how you can press and put the dollar sign as well, ठीक है। इसके बाद आपके पास ये परसेंट साइन है, अगर आप चाहते हैं apply the percentage format with no decimal places तो आप कंट्रोल शिफ्ट परसेंट साइन दबाएंगे, और then आपके पास ये कैरेट साइन है, अगर आपने किसी भी चीज़ को उसकी साइंटिफिक फॉर्मेटिंग के अंदर ले जाना है, यानी कि यहाँ से ये साइंटिफिक ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाए। ये नंबर है, मैं control shift and caret sign दबाता हूँ तो ये मेरे पास आ जाएगा इस तरीके से। और ये बेसिकली अगर आप कीबोर्ड अपना देखें ना, अगर मैं कीबोर्ड आपको दिखाऊं, कीबोर्ड यूएस लेआउट, तो यूएस लेआउट के ऊपर इमेजेस पे जाके अगर आप गौर करें तो यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 ये सारे के सारे ये बटन हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, जो हम प्रेस करके कीबोर्ड शॉर्टकट यूज़ कर रहे हैं, ये वाले बटन, ठीक है। सो ये वाले बटन जो है हम प्रेस करके कीबोर्ड शॉर्टकट यूज़ कर रहे हैं। That is why we need to be careful when we are using this.
अगर आपकी कीबोर्ड लेआउट और है तो ये काम नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आप जर्मनी में हैं जैसे मैं हूँ, तो मेरा कीबोर्ड लेआउट अक्सर औक़ात जर्मन होती है, मुझे चेंज करना पड़ता है यूएस में, then it works fine. अगर आपका यूएस लेआउट का कीबोर्ड है then ये शॉर्टकट आपके काम करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए check spelling in the activation sheet और सिलेक्टेड रेंज। अगर हम यहाँ पे जाके F7 दबाते हैं तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्पेलिंग चेक कर लेगा और आपको आंसर देगा कि कहाँ पे स्पेलिंग कौन से गलत है, ठीक है। अगली चीज़, अगर आप F2 दबाते हैं तो आप उसके एडिटिंग फॉर्मेट में चले जाएंगे, यानी कि अगर किसी को एडिट करना है यहाँ पे डबल क्लिक करके भी आप एडिट कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं तो आप F2 दबाएंगे तो वो आप एडिट मोड में चले जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखें कंट्रोल शिफ्ट प्लस का साइन दबाने से क्या होता है, open the insert dialog box to insert blank cell. For example मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट प्लस दबाता हूँ तो ये मेरे पास इस तरीके से राइट या लेफ्ट साइड पे ये सेल जो है आ जाएगा, कंट्रोल शिफ्ट प्लस, ठीक है। और अगर आप कंट्रोल माइनस दबाते हैं तो इस तरीके से आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि अक्सर औकात आपके पास इंसर्ट की ऑप्शन आ रही है यहाँ पे देखें, ठीक है। और अगर आप इसी को कंट्रोल माइनस दबाएंगे तो ये डिलीट की ऑप्शन आएगी। ये वो वाला डिलीट है जो हम यहाँ पे होम, बाद में हम गए थे डिलीट पे और यहाँ से हमने डिलीट सेल या बाकी ऑप्शंस जो है निकाली थी। तो बजाय इसके आप कंट्रोल माइनस दबाएंगे जो बैक स्पेस के साथ है तो ये सीधा डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। अगर आप कंट्रोल शिफ्ट प्लस दबाएंगे तो ये आपके पास इस तरीके से insert cell right, insert row add करनी, इंसर्ट कॉलम ऐड करना है तो ये आप इस तरीके से ऐड कर पाएंगे। जैसे मैं यहाँ पे एक कॉलम ऐड करना चाहता हूँ या रो ऐड करना चाहता हूँ, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट प्लस दबाऊंगा, इंटायर रो, ये नीचे रो ऑटोमेटिकली ऐड हो गई। वरना आपको यहाँ पे क्लिक करके इंसर्ट पे जाना पड़ता है, राइट this, और फिर आप रो आती है। इसकी बजाय आप कंट्रोल शिफ्ट यहाँ पे क्लिक करें एंड इंटायर रो ऐड कर दें, समथिंग लाइक this, ठीक है। और कॉलम ऐड करना तो अगेन वही चीज़, यहाँ पे क्लिक करें, कंट्रोल शिफ्ट प्लस का sign and entire column right side पे ऐड हो गया। आप देखें यहाँ पे ये ऐड हो गया। और अगर मैं चाहूँ तो इसको प्रॉपर मैं डिलीट भी कर सकता हूँ। So this is how you can delete a column. और अगर आपने रो को डिलीट करना है, अगेन वही चीज़, आप आल्ट एच डी और नीचे मैंने आपको बताया हुआ है कि डिलीट रो करनी है तो आप आर दबाएंगे तो ये रो डिलीट होगी। फॉर एग्जांपल आल्ट एच डी और रो, ये मेरे पास डिलीट होगी। So this is how you make your own shortcut as well. Then you have control alt V। अगर आप कोई भी चीज़ कॉपी करते हैं, जैसे मैंने ये कॉपी की है, एक सीधा सीधा पेस्ट करना होता है, कंट्रोल we दबा दिया, पेस्ट हो गया।
ठीक है। लेकिन अगर आप चाहें कि मैं स्पेशल डायलॉग लेके आऊँ पेस्ट करने के लिए, कंट्रोल आल्ट we दबाएंगे तो ये डायलॉग ओपन हो जाएगा। इससे आप डिफरेंट किस्म की फॉर्मेटिंग करके भी पेस्ट कर सकते हैं चीज़ों को। जैसे ये मेरे पास एक प्रॉपर कॉपी है एक चीज़ की, मैं यहाँ पे पेस्ट करना चाहता हूँ, मैं कंट्रोल आल्ट we दबाऊंगा, ट्रांसपोज पे क्लिक करूंगा तो ये रो जो है ये कॉलम बन जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके आप इस ऑप्शन को देख सकते हैं, सिंपल पेस्ट आ गया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये आ गया transpose. So this is how you can paste us with a special dialog box, control alt V। फिर अगर आप चाहते हैं कि my YouTube channel या कुछ भी आपने ऐड करना है तो वो ऐड करें। जैसे कि मेरे पास है, मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल का लिंक, तो मैं डायरेक्टली जो लिंक है वो कॉपी कर सकता हूँ, मुझे वैसे भी याद है। तो मैं क्या करूँगा, www.youtube.com/@codanics। जैसे मैंने ये यहाँ पे लिंक लिखा, ये ऑटोमेटिकली हाइपर लिंक हो गया, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको कॉपी करूँ और मैं चाहता हूँ इस सेल के ऊपर मैं हाइपर लिंक बनाऊँ, तो मैं कंट्रोल के दबाऊंगा। जैसे मैं कंट्रोल के दबाऊंगा, ये मेरे पास पूछेगा हाँ जी क्या ऐड करना है, तो मैं यहीं पे एड्रेस को पेस्ट करूंगा, ओके करूंगा, तो आप देखें कि my YouTube channel automatically hyperlink बन गया, ठीक है। हाइपर लिंक क्या होता है, आप किसी भी टेक्स्ट को, किसी भी सेल को हाइपर लिंक बना सकते हैं। फिर आपके पास आता है क्विक एनालिसिस के लिए कंट्रोल क्यू है। जैसे इसको मैंने प्रेस किया, क्यू दबाया, क्विक एनालिसिस स्टार्ट हो गया, and this is how you can colour and make some formatting जो मैंने पहले भी आपको बताई थी। सो ये कंट्रोल क्यू जो है वो क्विक एनालिसिस है, किसी भी डेटा का क्विक एनालिसिस करने के लिए। यहाँ तक क्लियर होगी जी? ओके, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब आगे चलते हैं make selection and perform action की तरफ। जैसे मैंने पहले आपको बताया, कंट्रोल ए दबाने से आप इंटायर वर्कशीट को सिलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि जितनी आपकी वर्कशीट है वो सारी की सारी सिलेक्ट हो जाती है कंट्रोल ए से। कंट्रोल ए का मतलब है सिलेक्ट ऑल, सिलेक्ट ऑल। अगर आप कंट्रोल शिफ्ट स्पेस बार भी दबाते हैं तो सारी चीज़ें सिलेक्ट हो जाएंगी। अब आपको समझाता हूँ ये कैसे काम कर रहे हैं। जब आपने कंट्रोल स्पेस बार दबाई थी पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया, शिफ्ट स्पेस बार दबाई थी तो पूरी रो। तो क्योंकि मैं यहाँ पे शिफ्ट स्पेस बार दबा के पूरी रो सेलेक्ट कर ली है, इसका मतलब जितने भी कॉलम्स हैं इन सभी रोज के अगेंस्ट वो सारे के सारे सेलेक्ट करने हैं, तो मैं कंट्रोल स्पेस बार दबाऊंगा, ये दोनों सेलेक्ट हो गए। इसी चीज़ को हमने कंबाइन किया तो कंट्रोल शिफ्ट स्पेस बार आ गई, जिससे सारे की सारी वर्कशीट यानी कि ये जो शीट जिस पे हम काम करें वो सारी सेलेक्ट हो गई। फिर शिफ्ट एरो की का मतलब है कि यहाँ पे क्लिक करके अगर मैं शिफ्ट दबा के एरो की दबाऊंगा तो ये जितने भी सेल मैंने सेलेक्ट करने हैं वो कर सकता हूँ। अगर साथ में मैं कंट्रोल दबाऊंगा शिफ्ट एरो की के साथ तो now you will see कि पूरी की पूरी रो ए से जी तक सेलेक्ट हो जाएगी। अगर यही कॉलम होता तो ऊपर से नीचे सारे कॉलम सेलेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। So this is how you can work with control shift arrow keys.
Then show a new start a new line in the same cell. मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल कुछ लिख रहा हूँ, my name is Ammar, और मैं चाहता हूँ कि मैं नीचे नई लाइन सेलेक्ट करूँ। अगर मैं एंटर दबाता हूँ ये तो सेल से बाहर आ गया, इसलिए हमें आल्ट एंटर दबाना पड़ता है। नई लाइन स्टार्ट करने के लिए सेम सेल के अंदर आल्ट एंटर दबाना पड़ता है। I am teaching at Codanics YouTube channel, ठीक है। तो आप देखें यहाँ पे दो लाइनें मेरे पास लिखी गई हैं and this is how two lines can work, right. So आप इस तरीके से लाइनें दो भी लिख सकते हैं, ठीक हो गया। अब आगे चलते हैं, कंट्रोल एंटर दबाएंगे, fill the selected cell range with the current entry, ठीक है। कंट्रोल एंटर दबाने से, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट करता हूँ, let's see, control enter दबाता हूँ क्या होता है, कुछ भी नहीं हुआ। यहाँ पे कंट्रोल एंटर दबाता हूँ, कुछ भी नहीं हुआ। So how does it work, let's see, control enter, कुछ भी नहीं हुआ, कंट्रोल एंटर, कुछ भी नहीं हुआ। यहाँ पे सिलेक्ट करके अब मैं क्या करता हूँ, अब देखते हैं, कंट्रोल एंटर, कुछ भी नहीं हुआ। सो हमारे पास यूजुअली जो कंट्रोल एंटर वाली कमांड है ये cell range within the current entry उसके साथ साथ चलती है, but this is not working for me. Fill the selected cell range with current entry, let's see, usually it happens like this, control enter के साथ। Yes, now it's working. So usually होता क्या है, जब आप किसी एक चीज़ को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे कंट्रोल एंटर दबाएंगे, not this one, not this one, control enter से आपके पास ये वाला डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जिसके थ्रू आप फिल कर सकेंगे शीट्स को या फॉर्मेट को या कॉपी करेंगे सेल को या फिल करेंगे पूरी सीरीज को। So this is how it works. Cell range को आप फिल करना स्टार्ट कर देते हैं based on your own idea. So usually it's working on something like this. मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इसको फिल सीरीज करूँगा तो ये मेरे पास 53 54 55 56 57, यानी कि मैं यहाँ पे एक लिखता हूँ, एक लिखने के बाद इसको ड्रैग करूँगा तो ये मेरे पास एक लिखा आ रहा है, लेकिन जैसे मैं कंट्रोल एंटर दबाऊंगा तो मेरे पास इसकी पूरी की पूरी ये चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी। इसकी ऑप्शंस तो मैं फिल सीरीज़ भी कर सकता हूँ, अगर मैंने सिर्फ फॉर्मेट को करना है तो मैं वो भी कर सकता हूँ। So usually control enter fill के लिए यूज़ होता है। सो this is done, मैं इसको थोड़ा सा रिमूव कर लेता हूँ। Then you have entire column जो है वो सिलेक्ट करना है तो कंट्रोल स्पेस बार, फिर शिफ्ट स्पेस बार जो मैंने आपको बता दिया हुआ है। फिर आपने combine with shift to copy items, जैसे मैंने पहले बताया, कंट्रोल अगर अकेला दबाऊंगा और कंट्रोल एंड शिफ्ट दबाऊंगा तो आप देखें कि जितना भी आपके पास ऊपर से नीचे तक जितना भी डेटा वो सारा आ गया। कंट्रोल होम शिफ्ट दबाऊंगा तो नीचे से ऊपर तक जितना भी डेटा वो मेरे पास आ गया। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैंने दबाया, यानी कि ये इस जगह से लेके पहले सेल तक सारी की सारी सिलेक्शन होगी। So control and home and control home shift and control and shift जो है वो इस तरीके से चलते हैं। सो ये थे ये हमारे पास कुछ शॉर्टकट्स जिनकी शीट जो है मैं आपको अभी प्रोवाइड कर देता हूँ। You can actually have this sheet. और ये 50 जो शॉर्टकट्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है जब भी आप काम करते हैं excel के ऊपर। और ये शीट जो है अभी मैं डिस्कॉर्ड के अंदर पेस्ट करने वाला हूँ ताकि आप वहाँ से इस शीट को देख सकें और इस शीट पे अपना काम जो है वो कर सकें। होपफुली आपको समझ आई होगी कि किस तरीके से आपके जितने भी शॉर्टकट्स हैं वो काम करते हैं, एंड आपको ये भी समझ आई होगी कि जो आपका काम है ख़ास तौर पे excel शीट का, अगर आप शॉर्टकट्स को यूज़ करें तो वो बहुत ही आसान हो जाता है। अगर शॉर्टकट्स को ना यूज़ करें तो यही काम थोड़ा सा मुश्किल लगता है। यहाँ तक अगर आपको क्लियर हो गया please write down in the chat, और अगर आपने लाइक नहीं किया अभी तक लाइव स्ट्रीम को, do it, and then we will start our next lecture.